तो गाइस मैं अमेज़न पे देख रहा था कि ऐसे कौन से बॉल पेन हैं जो आप लोग ज़्यादा परचेस करते हैं एंड मुझे मिल गई है top ten purchase ball pen की लिस्ट जो हमने यहाँ पे ऑर्डर कर लिए हैं। एंड ये रहे वो सारे टॉप टेन पेन्स। बता देता हूँ कौन है ऑर्डर में। सबसे पहले है Pentonic ball pen, then second number पे है रेनॉल्ड्स का डी फाइन, थर्ड पे है Reynolds zero four five student white वाला है, यहाँ पे हमारे पास कलर्ड वाला आ गया। देन हमारे पास है गाइस रेनॉल्ड्स का Dominar on fourth position, fifth पे है पार्कर की तरफ से सेल होने वाला जॉटा गोल्ड ड्रीम, बट यहाँ पे हमारे पास स्टेनलेस स्टील फिनिश में वो था। देन है हमारे पास सेलो का ब्लिंग, उसके बाद हॉजर एक्सो, उसके बाद आता है रेनॉल्ड्स का एरोस्लिम, देन सेलो का फाइन ग्रिप एंड लास्ट है गाइस नटराज की तरफ से आने वाला ऑल स्पार्क। तो मेजरली ये सारे यहाँ पे बजट पेंस ही हैं सिर्फ इस पार्कर को छोड़ के। तो हम इनको कंपेयर करने वाले हैं एंड देखेंगे कि क्या ये वन टू टेन रैंकिंग सही है एंड हमारे हिसाब से एंड आपके हिसाब से रैंकिंग क्या होनी चाहिए। तो स्टार्ट करते हैं कि करके पेंटोनिक बॉल से। तो पेंटोनिक बॉल काफी सिंपल से पैकिंग में आता है। इस पेन का प्राइस है टेन रुपीज। काफी अच्छी सिंपल यूनिबॉडी हार्ड डिजाइन हमें मिलती है। बात करें राइटिंग एक्सपीरियंस की तो पेन की इंक काफी डार्क है, स्मूथ चलता है, मुझे किसी भी टाइप की इंक ब्लॉबिंग भी नहीं देखने को मिली एंड यहाँ पे ज्यादा स्मज भी नहीं करता है, साथ ही साथ इंक में कोई स्मेल भी नहीं है। ओवरऑल टेन रुपीज़ के लिए अच्छा पेन है। आते हैं नेक्स्ट पेन पे गाइस, तो ये है हमारा रेनॉल्ड्स की तरफ से आने वाला डी फाइन। तो ये बिल्कुल नया पेन है। इस पेन का प्राइस पड़ता है आपको फाइव रुपीज़ पर पीस। बेसिकली एक यूज एंड थ्रो कैटेगरी का ये पेन हो जाता है। इसको हमने ओपन किया इसके जार को एंड यहाँ आप देख सकते हैं कुछ ऐसे इसमें पेन्स निकलते हैं। तो इस टाइप का पेन है, एक normal simple clear plastic design आपको यहाँ पे मिलता है जो यूज एंड थ्रो में जनरली आपको देखने को मिलता है। यहाँ रेनॉल्ड्स डी फाइन की ब्रांडिंग है। इसको हमने यूज करके देखा तो यहाँ पेन चलने में तो स्मूथ है, बट यहाँ मुझे हल्की हल्की लेटर्स की स्टार्टिंग में इंक ब्लॉब दिखा, जैसे यहाँ पे जो थक्का जम जाता है वो हल्का हल्का है। स्मज भी ये पेन लगभग ज़्यादा नहीं करता, पेंटोनिक जितना ही करता है। तो गाइस बढ़ते हैं नेक्स्ट पेन पे जो कि है अब हमारा रेनॉल्ड्स की तरफ से आने वाला है ज़ीरो फोर फाइव कैलिबर। ये बेसिकली अलग पैक है, ये स्टूडेंट पैक है। आप देख सकते हैं कुछ ऐसा दिखता है, पर जो टॉप सेलिंग एक्चुअल में है वो ये वाला पेन है। सेम ही पेन है दोनों, बस यहाँ पे इसका बॉडी कलर डिफरेंट है। तो इसको मैं रखता हूँ साइड में। यहाँ आप देख सकते हैं ये आ गया है हमारा कैलिबर। ये पेन बहुत पहले से आ रहा है, इवन जो मेरे पेरेंट्स हैं वो भी आई गेस उनके कॉलेज या स्कूल टाइम पे ये पेन यूज़ करते होंगे। बहुत पहले से मैं इसको देखता आ रहा हूँ। काफ़ी अच्छा इसमें आपको डिज़ाइन देखने को मिल जाता है, एक आइकॉनिक डिज़ाइन है यहाँ पे एंड ऊपर का इसका कैप काफ़ी अच्छा है। यहाँ पे इसकी रेनॉल्ड्स की ब्रांडिंग है, यहाँ लेजर टिप आपको मिलता है। अंदर जो इसका ग्रिप सेक्शन है ना, ये भी आइकॉनिक है, इसका जो एकदम ट्रांसलूसेंट सा ब्लू है। ये पेन चलने में बढ़िया है, लेकिन ये थोड़ा सा फाइन साइड पे है। यहाँ पे लगभग आपको पॉइंट फाइव एम एम का पॉइंट मिलता है। यहाँ पे आप देखेंगे सेम रीजन की वजह से ये स्मज भी कम होता है, बट ओवरऑल इसे लिखने में आपको थोड़ा सा एफर्ट ज़्यादा लगाना पड़ता है। बट गाइस इसकी जो हिस्टोरिकल वैल्यू है, जो बहुत पुराना पेन है उसको सिग्निफाई करता है, बिल्ड इसका डेफिनेटली बहुत अच्छा है एंड इसका प्राइस भी जस्ट सिक्स रुपीज़ है। बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट पेन की तरफ गाइस, जो है रेनॉल्ड्स का ही डोमिनार। अब आप देख सकते हैं ये पेन कुछ ऐसा पैकिंग में आता है। इसको हम ओपन करते हैं गाइस एंड यहाँ आप देख सकते हैं कुछ इस टाइप से यहाँ हमारे पेन्स दिखते हैं। यहाँ पे मैंने दो पेन्स निकाल लिए हैं एंड इसका जो डिज़ाइन है ना, आप यहाँ पे काफ़ी डिफरेंट डिज़ाइन है। इसका जो प्लास्टिक है काफ़ी ज़्यादा ना ग्रिपी सा फील होता है, काफ़ी अच्छा टेक्सचर आपको मिलता है। टेक वैसे है तो प्लेन बट ओवरऑल हाथ में काफ़ी अच्छे एक ग्रिप दे रहा है। यहाँ पे आपको ब्लू एक्सेंट्स मिल जाते हैं, इसको मैं ओपन करता हूँ तो यहाँ पे आपको एक रबराइज ग्रिप सेक्शन मिलता है, ये भी काफ़ी अच्छी बात है। एंड यहाँ पे आपको दिख जाती है रेनॉल्ड्स डोमिनार की डिज़ाइन, यहाँ पे कुछ पैटर्न है, देखने में पेन काफ़ी बढ़िया लग रहा है। पेन का प्राइस आपको पड़ता है टेन रुपीज़ पर पेन, इसको अब हम यूज़ भी करके देख लेते हैं। तो ओवरऑल ये पेन चलने में काफ़ी स्मूथ है। अभी तक सारे पेन्स में ना इसमें जो ऑयल वगैरह है वो थोड़ा ज़्यादा है, तो थोड़ा सा ज़्यादा क्रीमी सा ये फील आपको देता है लिखते टाइम। एंड उसी के कारण आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ पे स्मज भी आपको ऑयल फैक्टर होने के कारण थोड़ा ज़्यादा देखने को मिलता है, तो ड्राई होने में थोड़ा टाइम I guess ज़्यादा लेगा। बट ओवरऑल जो पेन है उसका बिल्ड काफ़ी अच्छा है एंड एक डार्क क्रीमी पेन है। अब हम आ जाते हैं हमारे नेक्स्ट पेन पे गाइस, जो कि है पार्कर की तरफ से आने वाला जॉटर। अब ये वाला जो पेन है ना, एक्चुअली जो सेल होता है वो उसका गोल्ड ट्रिम है, यानी कि इसमें ना जैसे इसका ये जो क्लिप गोल्ड है, यहाँ पे पूरा पेन ही गोल्ड सेल होता है, पूरा पेन भी गोल्ड एंड क्लिप भी गोल्ड। बट मेरे पास ये ऑलरेडी था तो मैंने वो ऑर्डर नहीं किया क्योंकि रिफिल सेम है, बस बॉडी अलग है। तो गाइज ये यहाँ पे फिफ्थ नंबर पे सेल होता है ऑनलाइन, जो कि इसका प्राइस भी अराउंड थ्री सिक्सटी रुपीज़ का होता है। एंड मुझे भी पर्सनली पसंद है। आपने अगर हमारा शॉर्ट देखा हो तो उसमें मैंने बोला था कि यार सबसे सस्ता सबसे एलिगेंट दिखने वाला पार्कर पेन मुझे ये लगता है। इससे सस्ते भी पेन्स आते हैं, बट ओवरऑल मेरे लिए जो क्वालिटी की बिगनिंग होती है, स्टार्टिंग होती है पार्कर की ऑल मेटल से, वो मैं यहीं से मानता हूँ। तो ओवरऑल हमने इसे लिख के देखा तो काफ़ी एक स्टैंडर्ड सा एक्सपीरियंस ऑफर करता है। इसको बाकी पेन से कंपेयर करना भी फेयर नहीं हुआ क्योंकि प्राइस पॉइंट काफ़ी अलग है। ओवरऑल मैं इस पेन को प्रेफर करता हूँ इसके एस्थेटिक्स के लिए, नोट्स वगैरह मैं इसे बनाना प्रेफर नहीं करता हूँ। बट ये जैसा दिखता है ना, अगर आप अपने you know shirt में इसको पिन अप करके जाएंगे तो इससे जो वैल्यू ऐड होगी आपके लुक में वो बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल है। इसके बाद आता है गाइस हमारा नेक्स्ट पेन, जो कि है सेलो की तरफ से आने वाला ब्लिंग बॉल पेन। तो यहाँ पे इस टाइप का पेन दिखता है, ये ना काफ़ी अच्छे पेस्टल कलर्स में आपको मिल जाता है। इसका प्राइस है ट्वेंटी फाइव फॉर वन फिफ्टी, यानी कि पाँच रुपीज़ पर पेन आपको ये पेन पड़ता है। इसको हम ओपन करते हैं तो यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छा सा ना पेस्टल डिज़ाइन देखने को मिल जाता है। मैंने यहाँ पे इसके कुछ पीसेस ले लिए हाथ में एंड आप देख सकते हैं कुछ इस टाइप से दिखता है। एंड ना अभी तक मुझे जो भी पेन्स देखे ना, इसका डिज़ाइन मुझे काफ़ी कूल एंड सिंपल लगा था। अगर आपको काफ़ी ना क्यूट सा डिज़ाइन पसंद है तो इसके साथ आप डेफिनेटली जा सकते हैं। ये पेन कुछ इस टाइप से दिखता है, इसको हमने ओपन किया तो ओवरऑल सेम ही पेन है, यहाँ कोई रबर ग्रिप सेक्शन आपको नहीं मिलता। अंदर से अगर मैं आपको दिखाऊं तो कुछ इस टाइप की रिफिल मिल जाती है सेलो की। अब देखते हैं गाइस ये लिखने में कैसा परफॉर्म करता है। तो गाइस हमने इसे लिख ही देखा तो ये पेन ना काफ़ी डिफरेंट परफॉर्म करता है। यहाँ पे इसका जो इंक का टेक्सचर है वो भी थोड़ा सा अलग है एंड यहाँ पे बेसिकली जो इसमें क्रीमीनेस है ना वो बहुत ज़्यादा है। ये ऑलमोस्ट एक जेल पेन की तरह ही लिख रहा है, काफ़ी ज़्यादा स्मूथ लग रहा है। मुझे लग ही नहीं रहा कि मैं एक बॉल पेन से लिख रहा हूँ, बट इसमें स्मूथनेस तो है, बट इसी के कारण यहाँ पे इंक ब्लॉबिंग भी हल्की सी ज़्यादा है एंड यहाँ पे स्मज भी ज़्यादा अगर आपका हाथ लग जाता है तो बॉल पेन में ही अगर स्मूथनेस ज़्यादा हो जाती है, विस्कोसिटी हम कम कर देते हैं तो यहाँ पे ओवरऑल वो ब्लॉब करने लगता है एंड यहाँ पे स्मज करने लगता है। बट फॉर फाइव रुपीज़ अगर आपको एक कूल दिखने वाला स्मूथ पेन चाहिए तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा। अब आ जाते हैं मैं नेक्स्ट पेन पे गाइस, जो कि है हॉजर का एक्सो। तो यहाँ आप देख सकते हैं कुछ इस टाइप से पैक दिखता है। अब अमेजोन पे जो ज़्यादा सेल होता है ना वो इसका इतना बड़ा कंटेनर नहीं, इससे छोटा वाला होता है, बट हमारे पास ये ऑलरेडी अवेलेबल था तो हमने कहा इसी को यूज़ कर लेते हैं क्योंकि पेन तो सेम ही है। इसको हम ओपन करते हैं, बिल्कुल पैक रखा हुआ है हमारे पास ये।
आ, इस टाइप का डिस्पेंसर है इसमें काफ़ी सारे पेन्स है तो यहाँ पे इसकी बॉडी कुछ ऐसी दिखती है। अगेन काफ़ी अच्छी यूनिबॉडी डिज़ाइन है सिंपल प्लास्टिक में आपको मिल जाता है काफ़ी हाई क्वालिटी फील होता है। यहाँ सर एक्सो की ब्रांडिंग इसको आप ओपन करेंगे तो कुछ इस टाइप से यहाँ पे ये दिखता है। एंड इसका प्राइस भी है सिर्फ़ टेन रुपीज़ आइए इससे लिख के लिखते हैं। तो गाइज़ इससे लिखने में ना ये बहुत स्मूथ चलता है ये पेन एंड इसका जो टिप से लेकर आपके ग्रिप का डिस्टेंस है वो भी मुझे बहुत अच्छा लगता है। अगर आप एक फास्ट राइटर है ना उस केस में ना ये फास्ट राइटिंग को यार बहुत अच्छा प्रमोट करता है। इससे आप लिखते हो ना ऑटोमेटिकली ऐसा मन करता है कि यार थोड़ा तेज़ लिख लें। एंड राइटिंग भी इतनी बिगड़ती नहीं है तो ये मुझे एक अच्छा पॉइंट इसका लगा। स्मच टेस्ट का करके देखते हैं। तो डेफिनेटली गाइस ये स्मच भी ज़्यादा होता है। अब यहाँ पे क्या है अगेन सेम लॉजिक है। स्मूथनेस यहाँ पे काफ़ी बढ़ा दी गई है, आपको काफ़ी कम एफर्ट लगाना पड़ेगा। बट उसी के कारण ये पेन स्मच ज़्यादा हो रहा है। तो गाइस इसका बस ध्यान रखिए आप कि इस पर हाथ ना लगाएँ क्योंकि स्मच ज़्यादा होगा। बाकी ओवरऑल नॉर्मल लिखने के लिए ये पेन अल्टीमेट है। अब आ गया है हमारा गाइस एक और पेन जो कि है रेनॉल्ड की तरफ़ से आने वाला एरोस्लिम अगेन तो यहाँ आप देख सकते हैं कुछ इस टाइप का इसका जार आता है। इसको हम ओपन कर लेते हैं तो यहाँ पे हमें देखते हैं कुछ इस टाइप के पेन। यहाँ पे भी ना हमें काफ़ी अच्छी यूनिबॉडी मिल जाती है, काफ़ी सिंपल सा डिज़ाइन है। ऐसे पेन मुझे जो स्टिक पेन्स होते हैं ना मुझे काफ़ी पसंद आते हैं। सिंपल एकदम कड़क सिंपल डिज़ाइन वाले। एंड यहाँ पे ब्लू में ब्लू है, रेड आप देखेंगे तो ऊपर आपको टेप यहाँ पे रेड मिल जाएगी इसकी। एंड इसका जो कैप है वो रेड मिल जाएगा। इसकी प्राइसिंग की बात करें तो आपको पचास पेन टू फिफ्टी रुपीज़ के पड़ते हैं, यानी कि पर पेन आपको पाँच रुपये का ही पड़ता है। तो इसकी जो पोजीशन है वो एट्थ है ऑन अमेजॉन। देखते हैं इससे कैसे चलता है ये। ओवरऑल गाइस चलने में ये जो पेन है ना ये एक बहुत ही बैलेंस्ड पेन है। यहाँ पे आपको उसमें फाइन पॉइंट मिल जाता है, चलता भी स्मूथ है, किसी भी टाइप की ब्लॉबिंग भी नहीं है, ना ज़्यादा क्रीमी है ना ज़्यादा इसमें एफर्ट लगाना पड़ता है, एक बिल्कुल बैलेंस आउटपुट है। स्मज भी आप देखेंगे तो बिल्कुल ठीक होता है। ओवरऑल इसे लिखा हुआ टेक्स्ट मुझे काफ़ी अच्छा लगा। तो ओवरऑल फाइव रुपीज़ में ना काफ़ी अच्छी बॉडी है एंड मुझे अल्टीमेट ये पेन लगा फाइव रुपीज़ में वैल्यू फॉर मनी पेन है ये। तो आ जाते हैं हमारे नाइन्थ ऑप्शन पे जो कि है सेलो के तरफ़ से आने वाला फाइन ग्रिप गाइस। तो यहाँ आप देख सकते हैं कुछ ऐसे दिखता है एंड इसको हम ओपन करते हैं। अब सेलो के ना काफ़ी सारे पेन्स आ चुके हैं। I guess ये बहुत पुराना पेन है, इसके लिए लोगों को ना मन में बसा हुआ है एंड वो वही वही ऑर्डर कर रहे हैं अमेजोन से I guess. तो इस टाइप से आप देख सकते हैं काफ़ी सिंपल सा आपको इसमें डिज़ाइन मिल जाता है। यहाँ पे आपको एक काफ़ी अच्छी सी रबर ग्रिप मिल जाती है होल्ड करने के लिए एंड इस टाइप का कुछ कैप है, कुछ भी फैंसी नहीं, simple sober on point design यहाँ पे आपको सेलो देता है एंड काफ़ी पहले से आ रहा है I guess, इसीलिए अमेजोन पे ऑर्डर हो रहा है। इससे हम लिख के देखते हैं। तो अगेन लिखने पे गाइस ये जो पेन है ना एरोस्लिम जैसा ही एक बैलेंस्ड आउटपुट आपको देता है, ना ज़्यादा थिक है ना ज़्यादा थिन है, परफेक्टली बैलेंस आउटपुट है। आप साइड बाय साइड एरोस्लिम के बाद देखोगे भी ना तो सिमिलर ही थिकनेस आपको दिखेगी, इंक ब्लॉबिंग किसी भी टाइप की नहीं है। ओवरऑल काफ़ी बढ़िया पेन लगा। बट यहाँ पे सेलो के और भी कई मॉडल्स आ गए हैं जैसे कि पिन पॉइंट ही, जिसको मैं इसके ऊपर पर्सनली भी प्रेफर करता हूँ। बट अगेन अभी हम अमेजोन के टॉप टेन टेस्ट कर रहे हैं तो ये तो नाइन्थ वन। एंड अब हम आ जाते हैं गाइस हमारे फाइनल पैक पे जो कि है नंबर टेन पे नटराज की तरफ से आने वाला ऑल स्पार्क। तो कुछ इस टाइप से पैकिंग आती है।
सिक्स रुपीज़ पर पेन यहाँ पे मैंशनड है। इसको भी मैंने अमेजोन से ही ऑर्डर किया है। इसको हम यहाँ पे निकाल लेते हैं, कैसा ये लगता है गाइस। तो आप देख सकते हैं कुछ इस टाइप के ना यहाँ पे आपको काफ़ी कलरफुल पेन्स मिलते हैं। मैं आपको सारे दिखाता हूँ। तो ओवरऑल काफ़ी कलरफुल डिज़ाइन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। इसको हम ओपन करते हैं गाइस, यहाँ नटराज की ब्रांडिंग है एंड ओवरऑल यहाँ ऑल स्पार्क लिखा हुआ है। काफ़ी अच्छा ना टेक्सचर्ड इसमें आपको बॉडी मिलता है। सिंपल प्लेन है बट काफ़ी ग्रिपी फील आपको यहाँ पे दे रहा है। ऊपर आपको जो सेक्शन मिलता है वो ट्रांसपेरेंट मिल जाता है। इसको मैं ओपन कर लेता हूँ, अंदर से भी आपको दिखा देता हूँ गाइस। तो इसको ओपन करना थोड़ा सा मुश्किल है। ओके, आगे से नहीं पीछे से ओपन होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस टाइप से इसकी रिफिल निकल के आ जाती है। इसको मैं वापस डालता हूँ, चला के देखते हैं कि कैसा ये चलता है। तो ओवरऑल लिखते टाइम ये काफ़ी स्मूथ पेन लगा एंड इसका इंक का टेक्सचर भी हल्का सा डार्क है, बट इतना ज़्यादा भी डार्क नहीं कि ज़्यादा इंक ब्लॉबिंग दिखे। परफेक्ट मुझे लगा, किसी भी टाइप का इंक ब्लॉब नहीं है। बात करें स्मेल की तो किसी भी टाइप की इंक स्मेल भी नहीं आ रही है। एंड यहाँ पे ये डार्क होते हुए भी इतना ज़्यादा स्मज नहीं हो रहा है। एंड ओवरऑल सिक्स रुपीज़ के लिए काफ़ी वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट लगा। तो गाइस ये है वो ऑर्डर जिसमें ये पहले प्लेस थे वन से लेकर टेन तक हमारे नटराज में। तो अब सवाल उठता है कि क्या ये जो ऑर्डर ये सेम है या ये बदलेगा? तो गाइस मेरे हिसाब से रैंकिंग चेंज होनी चाहिए, क्या होनी चाहिए बताता हूँ। देखिए नंबर वन पे पेंटोनिक था, तो यहाँ पे पेंटोनिक तो ठीक है, बट यहाँ पे नंबर टू पे डिफाइन है। मैं अभी इसको यहाँ से खिसकाता हूँ एंड यहाँ पे जो हॉजर का एक्सो है इसको मैं आगे लेके आना चाहता हूँ विथ पेंटोनिक गाइस। तो यहाँ पे पेंटोनिक एंड हॉजर के बीच में टाई है। क्यों? क्योंकि पेंटोनिक एंड हॉजर दोनों ही एक बैलेंस राइटिंग एक्सपीरियंस देते हैं, बट यहाँ पे हॉजर ज़्यादा स्मूथ है। बट गाइस वो स्मूथनेस आपको आती है at a cost of smudging. तो आपके ऊपर अब डिपेंड करेगा, अगर आपको ज़्यादा स्मूथनेस चाहिए तो हॉजर के साथ जाओ, बट अगर आप वो स्मज अफोर्ड नहीं कर सकते तो पेंटोनिक ठीक रहेगा। तो ये हो गया। इसी के साथ गाइस एक और पेन में डालना चाहूँगा, तो एट्थ पोजीशन से उठ के अगेन फर्स्ट पे आ गया है हमारा रेनॉल्ड्स का एरोस्लिम। अब ये भी इनके बीच में मैंने इसको रखा है, इसका रीज़न ये है गाइस क्योंकि ये पेन सिर्फ पाँच रुपये का आता है एंड इसका जो डिज़ाइन है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, काफ़ी अच्छा है, चलता बैलेंस्ड है, ओवरऑल परफेक्ट मुझे पेन लगा। पाँच रुपये में इसकी वैल्यू और बढ़ जाती है, तो ये भी फर्स्ट पे रहेगा। तो पहले पे तीन पेन है, अब आप पे डिपेंड करेगा आपकी क्या नीड है, उस हिसाब से आप चुन लो। फोर्थ पे मैं लाना चाहता हूँ गाइस टेंथ पोजीशन से उठा के नटराज को। तो ये है हमारा नटराज ऑल स्पार्क, काफ़ी परफेक्ट पेन है, बैलेंस पेन है, सिक्स रुपीज़ में आ जाता है, काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी देता है। तो ओवरऑल सिक्स रुपीज़ में मैं इसको लेके आना चाहूँगा फोर्थ पोजीशन पे। एंड ये इस फोर्थ पोजीशन पे इसके साथ शेयर करेगा रेनॉल्ड्स का डी फाइन। फाइव रुपीज़ में आपको काफ़ी अच्छा यूज एंड थ्रो मिलता है, बट पहले मैं नटराज पे करूँगा देन दिस वन. तो इसके साथ ये वाली पोजीशन शेयर करेगा ये। इसके बाद अगर हम आगे आते हैं गाइस तो ये हो गई हमारी फर्स्ट पोजीशन, ये सेकंड पोजीशन एंड इसके बाद गाइस यहाँ पे मुझे जो लगा पर्सनली वो मैं पिक करना चाहूँगा किसको। तो गाइज यहाँ पे अब थोड़ा सा कंफ्यूजन है, ये ऑलमोस्ट सभी पेन्स एक जैसे ही हैं। तो बेसिकली गाइस मैं इन दोनों को क्लब करना चाहूँगा एंड इन दोनों को क्लब करना चाहूँगा। अब इनमें रैंकिंग नहीं है, अब आप प्राइस और अपने स्टाइल के हिसाब से यहाँ पे आपको पुराना डिज़ाइन मिलता है काफ़ी यूनिक एंड यहाँ पे आपको स्मूथनेस मिल जाती है बट स्मज भी मिलता है। अब आप डिसाइड करो इनमें से आपको क्या लेना है। ओवरऑल ये रहे मेरे टॉप पिक्स जो मैं पर्सनली लेना चाहूँगा। एंड यहाँ पे आप बोलेंगे कि यार जॉटर कहाँ चले गया? तो गाइज़ इसका प्राइस इतना अलग है कि इसको इनसे कंपेयर करना बनता ही नहीं है बट ओवरऑल ये टॉप टेन लिस्ट में था तो मुझे लेना पड़ा। तो ओवरऑल गाइस ये था हमारा वीडियो जिसमें हमने अमेजन के टॉप टेन पेन्स कंपेयर किए। तो आप मुझे बताइए गाइस कि आपके हिसाब से रैंकिंग क्या होनी चाहिए थी? एंड अगर आप अपने टॉप टेन बॉल पेन्स की लिस्ट बनाएँ तो वो क्या होगी? कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजिए, सारे कमेंट पढ़ने वाला हूँ। नेक्स्ट वीडियो आपको किस पे चाहिए, ऐसे और कंपैरिजन हम किस पे लेके आए? जल्दी मुझे कमेंट सेक्शन बताइए। या दो वीडियो और दिख रहे होंगे आपको, उनको देख के अपना स्टेशनरी नॉलेज अलायंस करिए। मैं मिलूंगा आपको अगले वीडियो में। Till then take care, bye bye.